Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी Smart watch के बारे में जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है और आप लोगों ने रिक्वेस्ट भी की थी। इसका नाम है HK9 Pro Max Plus। बहुत ही कंफ्यूजिंग नाम है, बट इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूं और क्या आप लोगों को इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं, जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें। बाकी चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आए तो LIKE,SHARE ज़रूर करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं unboxing से। तो यहाँ पर इस तरह का बॉक्स दिया गया है जहाँ पर वॉच का नाम और काफ़ी सारे फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। बाकी बैक में क्यूआर कोड दिया गया है ऐप के लिए। अब बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले यूज़र मैनुअल मिल जाती है। उसके बाद इस तरह का वायरलेस चार्जर दिया गया है और इसमें दो तरह के स्ट्रैप मिल जाते हैं। एक तो है सिलिकॉन स्ट्रैप जिस पर इस तरह का पैटर्न दिया गया है और इसकी क्वालिटी बस डिसेंट है। बाकी दूसरा फैब्रिक वाला स्ट्रैप दिया गया है और इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। उसके बाद ये रही वॉच और यही सारी चीज़ें बॉक्स में मिल जाती है। अब इसमें स्ट्रैप लगा लेते हैं तो यहाँ पर रियल स्ट्रैप लॉक दिया गया है। हालांकि लगाने पर काफ़ी टाइट था बट फिटिंग काफ़ी बढ़िया मिलती है इसमें। इसमें आपको वेयर फिट प्रो ऐप का सपोर्ट दिया गया है और ऐप को डाउनलोड करना है। उसके बाद जाना है ऐड डिवाइस पे और देख सकते हैं यहाँ पर वॉच आ गई, इस पर टैप कर देना है और इजीली वॉच फ़ोन से पेयर हो जाती है। बाकी इसमें सिंगल चिप कनेक्टिविटी का फीचर दिया गया है तो बस ऐप में पेयर करेंगे और कॉलिंग फीचर एक्टिवेट हो जाता है, तो कनेक्टिविटी अच्छी है इसकी। बाकी ऐप की बात करें तो यहाँ पर आपको बेसिक सारे फीचर्स मिल जाते हैं बट बहुत सारी चीज़ें आपको पेड मिलती है जो कि आप लोगों को परचेस नहीं करना है because Chinese app है और रिस्क हो सकता है। तो यहाँ पर आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं, उसके बाद वॉच को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और भी कई सारी चीज़ें मिल जाती है ऐप में। चलो बातें हैं वॉच की तरफ और पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पर इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है जो कि हूबहू एप्पल वॉच जैसी दिखती है और सच में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। यहाँ पर राइट साइड में फंक्शनल क्राउन है जिसकी मदद से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं और उसके नीचे एक और बटन मिल जाती है। बाकी साइज़ भी बड़ा नहीं है तो पतली रिस्ट वाले भी इसको पहन सकते हैं और दो स्ट्रैप मिल जाते हैं जो कि आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसमें लगा सकते हैं। तो डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया है और बिल्ड क्वालिटी भी सॉलिड है because पूरा केस मेटल का दिया गया है और बैक में प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है। तो देखने में वॉच काफ़ी प्रीमियम लगती है और डिस्प्ले में जो ग्लास मिलता है वो कर्व मिलता है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है। और सबसे अच्छी बात इसमें I P sixty eight की रेटिंग मिलती है तो लगभग डेढ़ मीटर गहरे पानी तक इसको यूज़ कर सकते हैं, तो बारिश में बिंदास यूज़ कर सकते हैं वॉच को। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें लगभग दो इंच की एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है जो कि काफ़ी बड़ी है Smart watch के हिसाब से और इसमें four eighty into three twenty pixels का रेजोल्यूशन दिया गया है। तो डिस्प्ले काफ़ी हद तक क्रिस्प है और शार्प है। बाकी कलर्स काफ़ी अच्छे आते हैं और ब्लैक बिल्कुल डीप मिलता है। उसके बाद यहाँ पर ब्राइटनेस भी काफ़ी बढ़िया मिलती है तो आउटडोर में आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी शिकायत नहीं होगी। अब एमोलेड डिस्प्ले तो इसमें ए ओ डी का फीचर भी दिया गया है, मतलब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, जहाँ पर आपको दो तरह के वॉचेस मिल जाते हैं, एक तो है डिजिटल, दूसरा है एनालॉग। और डिस्प्ले के ऊपर जो ग्लास मिलता है वो two point five D curve glass है जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो क्वालिटी वाइज डिस्प्ले बहुत ही बढ़िया मिलती है। इसका रेस्ट भी फास्ट है, रिस्पॉन्सिव है, तो जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी।
बाकी वॉच फेस की बात करें तो यहाँ पर भी कोई कमी नहीं है, इसमें आपको लगभग ग्यारह वॉचेस मिल जाते हैं वॉच में और कुछ इस तरह के वॉच फेस दिए गए हैं जहाँ पर आपको लाइव वॉच फेस का सपोर्ट भी मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं, क्वालिटी बिल्कुल बढ़िया आती है। और ऐप की बात करें तो ऐप में आपको बहुत सारे वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है, बट उसमें से आपको लगभग थर्टी वॉच फेस फ्री मिलते हैं, बाकी आपको पेड मिलते हैं जो कि परचेज नहीं करना है। और इस वॉच में पाँच तरह की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है जो कि कुछ इस प्रकार से है। अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो चलते हैं इसके मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐप मार्केट, जहाँ पर कुछ ऐप्स मिल जाती है जो कि आप वॉच में डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ए आई वॉच फेस हो गया, watch face album, local music जहाँ से आप म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हैं और इसमें स्टोरेज भी दी गई है तो यहाँ पर आप स्टोर भी कर सकते हैं म्यूज़िक को। हालांकि बहुत ज़्यादा स्टोरेज नहीं है तो लगभग दस से पंद्रह सॉन्ग स्टोर कर सकते हैं और वॉच पर गाना सुन सकते हैं। बट इसमें टी डब्ल्यू एस कनेक्टिविटी का फीचर नहीं मिलता है तो इसके थ्रू हेडफोन पे गाना नहीं सुन सकते, बस वॉच पे सुन सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वॉइस मेमो, तो इस पर वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जो कि काफ़ी सही लगा मुझे। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर चैट जीपीटी, अब इसको यूज़ करने के लिए आपको एप्लीकेशन को ओपन करके रखना पड़ेगा फ़ोन में, तब जाकर इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद स्मार्ट मेमो हो गया और यहाँ पर वेयरफिट ट्रांसलेटर जो कि वर्क नहीं करता है, मैंने चेक किया था। उसके बाद यहाँ पर एल्बम दिया गया है तो फ़ोटो का इसमें स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर मिलता है ई बुक। उसके बाद रिंगटोन हो गया, हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर हो गया, ब्लड ऑक्सीजन हो गया। हालांकि इसमें सेंसर दिया गया है बट रिलाई नहीं कर सकते हैं आप। तो एक तरह से ये सारे फीचर्स आपको फेक मिलते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर मिलता है स्पोर्ट, जहाँ पर आपको काफ़ी सारे स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं। हालांकि इसका पेडोमीटर अच्छे से वर्क करता है तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक चीज़ बहुत ज़्यादा ख़राब लगती है इस तरह की वॉच में, जैसे कि अभी चलता हूँ स्पोर्ट्स में और बैक जाता हूँ तो मेन्यू दोबारा से स्टार्ट हो जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा इरीटेट करती है। खैर आगे चलते हैं तो यहाँ पर स्लीप ट्रैकिंग, प्रेशर, उसके बाद एक्टिविटी रिकॉर्ड हो गया। फ़ोन में जाएंगे तो यहाँ पर रिसेंट कॉल, एड्रेस बुक और डायल पैड दिया गया है और इसमें बीस कॉन्टैक्ट्स को सिंक कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर वेदर फोरकास्ट हो गया, अलार्म हो गया, वॉच से अलार्म को ऑन ऑफ कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद ब्रीथ मोड, जहाँ से ब्रीथिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। उसके बाद मेट हो गया, remote camera, find phone, message हो गया, कैलेंडर का सपोर्ट दिया गया है जो कि काफ़ी सही है। उसके बाद सेटिंग और यहाँ पर गेम भी दिया गया है तो गेम खेलकर आप टाइम पास कर सकते हैं। उसके बाद टाइमर हो गया, कैलकुलेटर और ड्रेन का फीचर दिया गया है तो वॉश में पानी चला गया है तो इसकी मदद से निकाल सकते हैं, हालांकि उतना इफेक्टिव नहीं है। उसके बाद स्टॉप वॉच हो गया है, सायरन का फीचर दिया गया है और इस तरह की आवाज़ करता है ये। बाकी बैक जाएंगे तो देख सकते हैं दोबारा से स्टार्ट हो गई है। तो अब नीचे चलते हैं और इसके बाद वॉइस असिस्टेंट हो गया, वीडियो रिमोट कंट्रोल, उसके बाद कंपास भी मिल जाता है जो कि प्रॉपरली अच्छे से वर्क करता है। बस इस तरह से कैलिब्रेट करना है और देख सकते हैं अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद बिजनेस कार्ड होल्डर हो गया, wallet, blood sugar, Mi N T A, respiratory rate, इस सारे फीचर्स आपको बस नाम के मिलते हैं। और यहाँ पर एक गेम दिया गया है जो कि आप ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं और अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। बाकी सेटिंग्स में चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या मिलता है।
तो सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो गया, उसके बाद notify universal, do not disturb हो गया। उसके बाद यहाँ से डिस्प्ले की ब्राइटनेस वगैरह सेट कर सकते हैं, साउंड एंड टच हो गया, ब्लूटूथ, जेस्चर कंट्रोल। तो ये जब ऑन करेंगे तो इस तरह से पिंच करके आप कॉल को आंसर कर सकते हैं, बट ये भी उतना इफेक्टिव नहीं है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर भी वही सीन है, दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद पासवर्ड लगाकर वॉच को लॉक कर सकते हैं और की डेफिनेशन, तो यहाँ से की को कस्टमाइज़ कर सकते हैं इस वाली की को, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर battery, time setting, sleep, sport, heart rate, bed side clock, menu theme और स्मार्ट आइलैंड का फीचर दिया गया है, जो कि आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंडरी स्क्रीन सेटिंग्स, तो यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ से आप स्प्लिट स्क्रीन या फिर सेकेंडरी स्क्रीन को रख सकते हैं। उसके बाद चलते हैं लास्ट में, तो यहाँ पर हेल्थ रिमाइंडर हो गया, पावर सेविंग मोड और हेल्प गाइड, ये सारे ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें। इसमें कॉलिंग का फीचर भी दिया गया है, तो कॉल को आप आंसर कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं और कॉल को जब रिसीव करते हैं तो कॉल स्विच का फीचर भी मिल जाता है। बाकी स्पीकर अच्छा है तो आराम से बात कर सकते हैं और आवाज़ आप लोगों को सुना देता हूँ।
Welcome to Jio. Hindi में जारी रखने के लिए एक दबाएं। To continue in English, press two.
तो स्पीकर बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है, तो अगर आप शोर वाले एरिया में रहेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। बाकी इंडोर में आराम से बात कर सकते हैं इससे। और नोटिफिकेशन की बात करें तो इसमें इंग्लिश का सपोर्ट मिलता है, बट हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है। तो अगर कोई हिंदी में मैसेज भेजता है तो यहाँ पर कुछ इस तरह से बॉक्स बॉक्स लिखा हुआ आता है। रही बात यूआई की, तो यूआई काफ़ी स्मूथ है, लैग नहीं करता है और इसमें सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो काफ़ी स्मूथ फील होता है। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन देख पाएंगे, नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर विजेट्स ओपन हो जाते हैं, जिसमें आपको वेदर हो गया, उसके बाद एक्टिविटी, काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती है। लेफ्ट से स्वाइप करने पर स्प्लिट स्क्रीन का फीचर दिया गया है और राइट से स्वाइप करेंगे तो शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉचेस को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। ऊपर वाले बटन को प्रेस करेंगे तो मेन्यू में चले जाएंगे, बाकी लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ से वॉच को ऑफ कर सकते हैं और ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं इसमें। बाकी नीचे वाले बटन को प्रेस करेंगे तो कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाता है और प्रेस करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉइस असिस्टेंट को एक्टिवेट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो इस तरह का यूआई दिया गया है इसमें। लास्ट में आते हैं बैटरी पे, तो इसका बैटरी बैकअप काफ़ी बढ़िया है, मतलब आराम से तीन से चार दिन चल जाएगी। और अगर आप एओडी को ऑन करते हैं तो फिर आपको दो दिन का ही मैक्सिमम बैटरी बैकअप मिलेगा इसमें। बाकी इस वॉच में वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, जो कि काफ़ी स्लो चार्ज करती है, तो लगभग डेढ़ से दो घंटे लगते हैं इसको फुल चार्ज होने में। अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो इसका प्राइस है छब्बीस सौ निन्यानवे रुपये, मतलब सत्ताईस सौ रुपये। और ये वॉच उन लोगों को टारगेट करती है जिनको बस शोबाजी से मतलब है, मतलब जिनको फिटनेस से मतलब नहीं है, हेल्थ फीचर्स नहीं चाहिए, बस लुक्स में ज़बरदस्त वॉच होनी चाहिए, तो उन लोगों के लिए काफ़ी सही ऑप्शन है। और सब कुछ मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर आप लोगों को लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर परचेस कर सकते हैं। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस वॉच को लेकर कमेंट करके बता सकते हैं। और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।